हेलो दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है हमारे चैनल पे और आज के वीडियो में हम बात करेंगे how to watch Terminator movies in order. तो आप अगर एक्शन पैक्ड फिल्म्स के दीवाने हो और अगर आपने Terminator Movies का नाम नहीं सुना है तो ऐसा पॉसिबल ही नहीं हो सकता। लेकिन जब Terminator Movies का नाम आता है तो कौन सी मूवी पहले देखनी चाहिए, कौन सी बाद में देखनी चाहिए, कौन से सीक्वेंस में देखना सही रहेगा, ये जानना भी बहुत ज्यादा जरूरी होता है। क्योंकि देखिए इसकी कंसेप्ट ही है टाइम ट्रैवल, यानी मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स में जब हम एवेंजर्स एंड गेम में पहुंचे तब हमें टाइम ट्रैवल दिखा और मल्टीवर्स पता चला, लेकिन The Terminator सीरीज ही टाइम ट्रैवल के ऊपर डिपेंड करती है। तो इस सीरीज को सही मायने में देखना है तो इसकी सबसे पहली मूवी देखनी चाहिए The Terminator, जो 1984 में आई थी। और इस फिल्म में आर्नोल्ड ने विलन का रोल प्ले किया था। वो एक Terminator बन के आता है और एक लड़की को ढूंढ रहा है सारा कॉनर को, और उसी के साथ साथ और एक Terminator धरती पे आता है जिसका नाम रहता है काइल रीस। अभी ये दोनों भी एक ही लड़की को ढूंढ रहे हैं, सारा कॉनर को। अब वो क्यों ढूंढ रहे हैं, इसके पीछे क्या रीजन रहता है, पूरे आधे घंटे में पूरा सस्पेंस बना रहता है। लेकिन स्टार्टिंग जिस तरीके से इस फिल्म की होती है देखने में बहुत ज्यादा मजा आ जाता है। और सच बता रहा हूँ, पहली ऐसी फिल्म आपको हॉलीवुड की लगेगी कि जिसमें विलन जो है वो हीरो पे भारी पड़ता हुआ नजर आता है। यानी एक्टिंग वाइज The Terminator जो है इस फिल्म ने काइल रीस का रोल प्ले करने वाले माइकल बीन का करियर ऊंचाई पे नहीं लेके गया, बल्कि इसके विलन अर्नोल्ड का करियर जो है वो ऊंचाई पे लेके गया। ये फिल्म बहुत ही कम बजट में बनी थी, सिर्फ 6.4 मिलियन डॉलर्स में बनी थी और उस वक्त इस फिल्म ने 78 मिलियन डॉलर्स का बिजनेस किया था। और उसी के साथ साथ ये अब तक की one of the best action movie मानी जाती है। और जब ये फिल्म क्रिटिकली और कमर्शियली कामयाब हुई तो इसका सीक्वल आया जिसका नाम था Terminator 2 जजमेंट डे। और ये फिल्म सही मायने में Terminator सीरीज को वर्ल्ड वाइड फेमस कर पाई, क्योंकि इस फिल्म में जहां पे इन्होंने देखा कि फर्स्ट पार्ट में हमने अर्नोल्ड को विलन बना के इतनी अगर वो फिल्म पॉपुलर होती है और अर्नोल्ड की पॉपुलैरिटी इतनी बढ़ जाती है, तो सेकेंड पार्ट में उल्टा हो जाता है। अर्नोल्ड वापस एक Terminator बन के आता है फ्यूचर से और इस बार वो एक प्रोटेक्टर के रूप में आता है और विलन के तौर पे कोई दूसरा बंदा आता है। लेकिन इस बार उसका मिशन सारा कॉनर को बचाना नहीं है, बल्कि सारा कॉनर का जो बेटा रहता है जॉन, उसको बचाना है। अब जॉन की हिस्ट्री क्या है और सारा कॉनर का फर्स्ट पार्ट में क्या होता है ये जाने बगैर अगर आप सेकंड देखोगे तो बहुत बड़ी बेवकूफ़ी होगी। तो आपको सेकंड जो है वो फर्स्ट के बाद ही देखनी पड़ेगी। और सही मायने में ये सीक्वल फर्स्ट फिल्म से डबल मजेदार था, डबल धमाकेदार था। आज भी आप अगर इसके वीएफएक्स देखोगे तो आप यकीन मानोगे कि ये one of the best VFX and one of the best action movie है। इसके बाद इसका थर्ड पार्ट आया था जिसका नाम था Terminator 3 rise of the machines. अब इस फिल्म में वापस अर्नोल्ड आता है एज अ Terminator बन के, लेकिन पॉजिटिव कैरेक्टर में। और इस वक्त जॉन कॉनर जो है वो टीनेज में पहुंच गया है, उसकी यहाँ पे एक गर्लफ्रेंड भी है और इन दोनों को बचाने के लिए हमारा अर्नोल्ड वापस आता है। लेकिन क्या इस बार वो बचाने में कामयाब होता है या नहीं होता है, क्योंकि यहाँ पे क्लियर कट टाइटल में ही लिखा हुआ है राइज ऑफ द मशीन्स, यानी अगर आप इन सारी फिल्मों को देखना स्टार्ट किए होंगे तो आपको इतना तो पता चल ही चुका होगा कि मशीनों ने जो है वो इंसानों के ऊपर राज करना शुरू कर दिया है। और इधर बताया गया है कि राइज ऑफ द मशीन्स, यानी क्या यहाँ पे राज करना शुरू कर देते हैं इस पार्ट से या नहीं करते, ये आपको इस फिल्म में देखने को मिलेगा। और मेरे हिसाब से अब तक Terminator की जितनी भी मूवीज आई उसमें से ये पहली तीन movie one of the best trilogy है। इसके बाद इस सीरीज की जितनी भी मूवीज या सीरीज आई वो इतनी कैपेबल नहीं रही, लेकिन फिर भी अगर आप इस सीरीज के फैन हो तो आगे आपको कौन से सीक्वेंस में देखना है आइए बताता हूँ। इसके बाद फोर्थ नंबर पे इसकी एक सीरीज आई थी 2008 में जिसका नाम था Terminator the Sarah Connor Chronicles. देखिए ये जो सीरीज है ये फोकस करती है सारा कॉनर और जॉन के ऊपर, लेकिन इस सीरीज में सारा कॉनर और जॉन कॉनर का रोल प्ले करने वाले एक्टर्स चेंज हो जाते हैं, सेम एक्टर्स नहीं है। और कहानी जो है यहाँ पे राइज ऑफ द मशीन जो Terminator का थर्ड पार्ट था उसको इग्नोर कर देती है और डायरेक्ट Terminator 2 जजमेंट डे की कहानी जहाँ पे खत्म होती है उसके 4 साल बाद से ये कहानी स्टार्ट होती है। देखिए राइज ऑफ द मशीन्स में हमारा जो जॉन कॉनर है वो बहुत बड़ा हुआ दिखाया है, लेकिन आप ऐसा मत समझिए कि सेकंड और थर्ड पार्ट को जोड़ने का काम ये सीरीज करती है। दोनों के जो इवेंट्स है वो बिल्कुल अलग-अलग चलते हैं। मतलब आप कंफ्यूज हो जाओगे, आप सोचोगे कि यार Terminator 3 में कुछ ऐसा दिखाया था, ये सीरीज में कुछ दिखा, तो दोनों भी अलग-अलग टाइमलाइन की स्टोरीज ऐसे समझ के देख लीजिए, दोनों का एक दूसरे के साथ कोई मेलजोल नहीं है। लेकिन अगर आप Terminator सीरीज के फैन होते हो तो इस सीरीज को जरूर से देखना। इसके बाद पांचवें नंबर पे जो फिल्म आती है इस फिल्म का नाम है Terminator सैल्वेशन। अब ये फिल्म जो है ये एक्चुअली Terminator 3 का सीक्वल भी है और देखा जाए तो ये सॉफ्ट रिबूट भी है। यानी यहाँ पे होता क्या है, इसमें हमें वो कंसेप्ट दिखाई नहीं देती है कि फ्यूचर से एक Terminator प्रेजेंट में आता है और किसी को बचा रहा है, बल्कि यहाँ पे दिखाया गया है मशीनों ने राज करना शुरू कर दिया है और उन्हीं के साथ लड़ रहा है हमारा जॉन कॉनर, जिसको पूरी 3 फिल्मों में आर्नोल्ड पहले फिल्म में तो मारने आया था उसकी माँ को और उसके बाद 2 फिल्मों में बचाने आया था। अब उसके बाद क्या होता है, उसका पाला पड़ता है काइल रीज से। काइल रीज वो कैरेक्टर है जो Terminator 1 में सारा कॉनर को बचाने आया था। अब वो उसको बचाता है क्योंकि उसे पता होता है कि काइल रीज का और जॉन कॉनर का आगे जाके क्या रिश्ता बनने वाला है। इस फिल्म में सबसे पहली बार आर्नोल्ड को दिखाया ही नहीं गया और ये एक बहुत बड़ा क्रिटिसिज्म माना जाता है कि भाई आर्नोल्ड के वजह से ये फिल्म्स इतनी बड़ी पॉपुलर हुई और तुमने आर्नोल्ड को एक छोटे से रोल के लिए भी नहीं लिया, इस वजह से भी क्रिटिसाइज हुई। और दूसरी बात, इसकी एक्चुअल जो कंसेप्ट थी, एक्चुअल जो थीम थी, वो थीम को ही पूरा चेंज कर दिया। ये पूरी एकदम वॉर टाइप फिल्म बनाई, तो कई सारे लोगों को पसंद भी आई, कई सारे लोगों को नहीं आई। पर्सनली मुझे ये फिल्म पसंद आई, इतनी भी बुरी नहीं लगी। इसके बाद जो फिल्म आई उस फिल्म का नाम है Terminator जेनेसिस। अभी Terminator जेनेसिस ये जो फिल्म है ये पूरी Terminator सीरीज को रिबूट करने का काम करती है। और यहाँ पे हम जिस तरीके से जॉन कॉनर के कैरेक्टर को या सारा कॉनर के कैरेक्टर को फॉलो करते हुए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे सारी चीजें जो है वो टाइमलाइन को अल्टर करने का काम होता है। और ये अल्टर की हुई चीजें देखते वक्त एक टाइम पे आपका दिमाग ये कहेगा कि ये सीरीज छोड़ के अपना सर दीवार पे जाके पटक दो। नहीं, सही मायने में मतलब इन्होंने जॉन कॉनर के कैरेक्टर को इतना अच्छा बिल्डअप पहली फिल्म से लेके अभी की फिल्म तक दिया और एंड में जाके फिफ्थ पार्ट में वो जो हरकत करता है वो देख के आपका दिमाग घूम जाएगा। अब वो क्या करता है मैं आपको बताऊंगा नहीं, लेकिन जब आप ये फिल्म देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। हालांकि फिल्म बहुत एक्शन पैक्ड और फास्ट पेस्ड है, लेकिन स्टोरी को थोड़ा लॉजिक से लिखा होता तो फिल्म देखने में अलग ही मजा आ जाता। इसके बाद सातवें नंबर पे जो इनकी लास्ट फिल्म आई थी जिसका नाम था Terminator डार्क फेट। तो जैसे कि देखो कि Terminator 3 सैल्वेशन और जेनेसिस को बहुत सारे लोगों ने अलग-अलग वे में क्रिटिसाइज किया, तो इस वजह से इन लोगों ने क्या सोचा कि हम लोग वापस से Terminator 2 से कहानी कंटिन्यूटी करेंगे और उसको कंटिन्यूटी में रखते हुए डार्क फेट बनाए। अब ये भी एक अल्टर टाइमलाइन है, यानी पिछली तीन फिल्मों को आपको ध्यान में नहीं रखना है, सीरीज को तो ध्यान में रखना ही नहीं है, जो मैंने टीवी सीरीज बताई थी सारा कॉनर्स वाली उसको तो ध्यान में ही नहीं रखना है, और ये तीनों जो लास्ट फिल्म आई थी उनको भी ध्यान में नहीं रखना है। डायरेक्ट Terminator 2 जजमेंट डेज के बाद से कहानी आगे बढ़ेगी और वो भी इवेंट्स में 25 साल का गैप दिया गया है। तो सही मायने में जब ये फिल्म मैं देखने गया तो बहुत सारे क्रिटिक्स कह रहे थे कि पुरानी फिल्मों से ये फिल्म अच्छी है, लेकिन मैं सच बता रहा हूँ ये फिल्म तो मुझे कतई पसंद नहीं आई। पुरानी फिल्मों में कुछ तो ऐसी बात थी कि देखते वक्त आपको बांध के रखती है, उसके ट्विस्ट आपको चौंका देते हैं, लेकिन इस फिल्म में ना कोई ट्विस्ट था, ना कुछ मजा आया, ना ढंग की एक्शन थी। और सही मायने में आर्नोल्ड की एक्टिंग देख के ऐसा लगता है कि ये एक्टिंग कर करके टायर्ड हो गया बंदा और जबरदस्ती Terminator में इसको घुसड़ने की कोशिश की गई है। और मुझे ये फिल्म पर्सनली बिल्कुल पसंद नहीं आई और यही चीज मेरे को लगता है बहुत सारे लोगों के साथ हुई, क्योंकि वही ये फिल्म लगभग 200 मिलियन डॉलर्स में बनी थी और इसने सिर्फ 260 मिलियन डॉलर्स का बिजनेस किया है, यानी इसने अपना लगाया हुआ लागत भी वापस नहीं कर पाई। ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पे एक डिजास्टर साबित हुई और इस वजह से इसके दो सीक्वल प्लानिंग में थे लेकिन वो नहीं आगे बढ़े। तो अभी हाल फिलहाल में इसका कोई पार्ट आने का चांस नहीं है। तो बस गाइज आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पे फर्स्ट टाइम चैनल को सब्सक्राइब करना। अब मिलते हैं और एक ऐसी वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।